हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे पास्कल का नियम और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है क्लास इलेवेंथ के लिए। सब कुछ आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे ये काम करता है, इसमें के नियम क्या हैं, रूल क्या हैं, सब कुछ आपको समझाऊंगा। बट वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं ऊपर से। ऊपर लिखा हुआ है, इस नियम को तरल दाब संचरण के संबंध में वैज्ञानिक ब्लेज पास्कल ने सन सोलह सौ तिरपन ईस्वी में दिया था, इसलिए इसे पास्कल का नियम कहते हैं। अब आप लोग समझ गए होंगे कि इस नियम का नाम पास्कल का नियम ही क्यों पड़ा, कुछ और भी तो पड़ सकता था। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने ऊपर ही लिखा हुआ है कि इसकी जो उत्पत्ति है, यानी कि जो इसके इन्वेंटर हैं, जिन्होंने इसकी खोज की थी, उनका नाम था ब्लेज पास्कल। तो इनके अंत में पास्कल है, तो इन्हीं इन्हीं के नाम पर इसका नाम रख दिया गया पास्कल का नियम। ठीक, जैसे हुक के नाम पर रख दिया गया हुक का नियम और ओम के नाम पर रख दिया गया ओम का नियम, वैसे ही पास्कल के नाम पर इसको रख दिया गया इसका नाम पास्कल का नियम। ठीक, इतना आप समझ गए। अब देखते हैं कि इन्होंने कहा क्या था। इतना पहले ध्यान रखिएगा, ब्लेज पास्कल ने सन सोलह सौ तिरपन ईस्वी में इस नियम की खोज की थी। ठीक, इसके बाद देखते हैं इसका जो मेन नियम है, ये तो आपकी जानकारी के लिए है, बट ये जो भाग लिखा हुआ है नीचे वाला, इसे आपको याद रखना है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यदि किसी बर्तन में साम्यावस्था में रखे तरल के किसी भाग पर बाह्य दाब आरोपित किया जाए तो यह दाब परिमाण में बिना क्षय हुए तरल के प्रत्येक भाग को संचरित हो जाता है। ठीक, इसे आप पहले समझिएगा, अभी आपको और भी सरल भाषा में इसे समझाता हूँ। ठीक, कहा क्या जा रहा है, यदि किसी बर्तन में, ठीक, आपके पास कोई बर्तन है, साम्यावस्था में रखे तरल के, साम्यावस्था आप जानते हैं, जैसे आप एक गिलास पानी लीजिए और उसे आप कुछ देर के लिए रख दीजिए, जब पानी एकदम शांत हो जाए, यानी कि वो हिले डुले ना, तो उसे बोलते हैं साम्यावस्था। तो यदि किसी बर्तन में साम्यावस्था में रखे तरल के किसी भाग पर बाह्य दाब आरोपित किया जाए तो यह दाब परिमाण में बिना क्षय हुए तरल के प्रत्येक भाग को संचरित हो जाता है। ठीक, अब एक लाइन में देखिए इसका कहने का मतलब क्या है। दा तरल जो है प्रत्येक स्थान पर समान दाब डालता है। यहाँ भी ऊपर भी यही कहा गया है। देखिए, जैसे मान लीजिए ये मेरे पास पेज है, मैं इसमें कोई एक बर्तन बना लेता हूँ। ये मान लीजिए मैंने एक पिस्टन बना लिया, छोटा सा बना लेता हूँ, और ये बन गया। यहाँ पर एक पिस्टन लगा हुआ है, नीचे देखते हैं, यहाँ पर दूसरा लगा हुआ है, और जस्ट यहाँ पर तीसरा लगा हुआ है और चौथा लगा हुआ है। चार पिस्टन है मान लीजिए, यहाँ पर चारों पिस्टन बंद हैं। आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा, इसे आप इस चित्र को देखिए बस। ये मान लीजिए पिस्टन को मैंने मान लिया बर्तन और उसमें भर दिया पानी। ठीक, पानी भर उठा, ये है पिस्टन एक, दो, तीन, चार, इतना आप समझ गए। अब कहा क्या जा रहा है, फिर से एक बार आप लोग देख लीजिए। यदि किसी बर्तन में, बर्तन में मिल गया ये वाला, इसका नाम नाम हमने रख दिया बर्तन, एक्चुअली नाम इसका पिस्टन है लेकिन हम रख दे रहे हैं बर्तन, नाम पड़ गया बर्तन। यदि किसी बर्तन में, बर्तन मिल गया, साम्यावस्था में रखे तरल, तरल के, ये हमने बीच में इसमें पानी भर दिया, तरल जिसे आप बोल रहे हैं, और ये एकदम शांत है, जो तरल है इसमें हलचल नहीं हो रही, शांत हो गया। अब तरल के किसी भाग पर, अब इसके कई सारे भाग हैं, तो ये बर्तन तो मान लीजिए बंद है तो हम इस पर इधर से दाब नहीं लगा सकते हैं, लेकिन जो चारों पिस्टन हैं इधर से हम दाब लगा सकते हैं, ठीक। अब देखिए के किसी भाग पर बाह्य दाब आरोपित किया जाए, तो ठीक है, हमने जो ये भाग है, ये पिस्टन है, इस पर हमने इस तरह से अंदर की ओर 10 न्यूटन का बल लगा दिया, 10 न्यूटन का बल लगा दिया, ठीक, अंदर की ओर आरोपित कर दिया इस भाग पर, ठीक, यहाँ से इतने भाग पर हमने इस पर 10 न्यूटन का बल आरोपित कर दिया, तो यह दाब परिमाण में बिना क्षय हुए, ठीक, दाब लगा दिया, क्षय का मतलब होता है 10 न्यूटन है तो यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा, कुल इसका मान 10 न्यूटन ही होना चाहिए, ठीक। तो क्षय हुए बिना तरल के प्रत्येक भाग को संचरित हो जाता है, ठीक। अब आप फिर समझिए, ये था हमारे पास बर्तन, हमने इसकी एक सिरे पर लगाया 10 न्यूटन का बल, तो इनके कहने का मतलब है जो 10 न्यूटन का बल है इसमें जितने भी आपको अणु दिख रहे हैं, कण दिख रहे हैं, इन सभी कणों पर जो बल लगेगा वो 10 न्यूटन का ही होगा, भले से हमने थोड़ी जगह पर लगाया है। मान लीजिए आपके पास एक क्या थाली है, मान लीजिए, ठीक, ये आपकी है थाली कोई, और यहाँ पर भरा हुआ है कुल पानी, ठीक, ये पानी भरा हुआ है, आपने थाली में पानी भर कर रख दिया। अब जब आप बीच से कोई भी अपना पॉइंट या हाथ को कुछ भी आप डालेंगे और बीच में उसके लगाएंगे दाब, तो जो वही दाब रहेगा ये बीच में ना रहकर आप इतनी दूर में दाब लगाएंगे, लेकिन ये इतनी दूर में ना रहकर इसके प्रत्येक अणु को भी ये उतने ही दाब जितना आप बीच में लगा रहे हैं उतने ही दाब का अनुभव करेगा, ठीक। I hope आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। कोई भी आपके पास बर्तन है, उसमें पानी है, पेट्रोल है, डीजल है, कुछ भी है, तरल है कुल मिलाकर, तो उस पर आप किसी भी बिंदु पर कोई भी दाब लगाएंगे तो वो दाब जो है प्रत्येक स्थान पर उतना ही संचरित हो जाएगा जितना आप दाब एक जगह पर लगाएंगे। मान लीजिए आपके पास एक गिलास पानी है, मान लीजिए सपोज कीजिए ये हमारे पास बन गया गिलास, और ये देखिए ये हो गया हमारे पास गिलास, ठीक, ये आपके पास कोई गिलास है, ये इसके तली है और इस पर आपके पास इतना पानी है, ठीक, पानी आपके पास हो गया।
अब आप जब इसके ऊपर दाब लगाएंगे, जितना दाब इसके ऊपर लगाएंगे उतना ही दाब इस साइड में लगेगा, बाहर की ओर लगेगा, इस साइड में लगेगा और इस साइड में लगेगा। ठीक, जितना दाब यहाँ से आप नीचे की ओर लगाएंगे उतना ही दाब इस पर पर भी लगेगा, इस पर भी लगेगा, इस पर भी लगेगा, क्योंकि जितने भी इसके अणु हैं सब दाब का अनुभव कर रहे हैं। ठीक, ये आप समझिए। जैसे मान लीजिए यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरे पास मान लीजिए मोबाइल है। ठीक, अब यहाँ पर मैं जो है दाब लगाऊंगा यहाँ पर, तो ये तो तरल है नहीं, तो ये यहीं पर रह जाएगा दाब। लेकिन अगर इसी की जगह पर ये पानी होता तो जब मैं यहाँ पर दाब लगाता तो जितना दाब मैं यहाँ पर लगाता उतना ही दाब यहाँ पर लगता, यहाँ पर लगता, यहाँ पर लगता, यहाँ पर लगता, हर जगह पर उतना ही दाब लगता। ठीक, आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो फिर से एक बार देख लेते हैं इसी को। और देखिए, हाँ मैंने भी बोला कि जितना ही दाब आप ऊपर लगाएंगे उतना ही नीचे लगेगा, ऊपर लगेगा, दाएं लगेगा, बाएं लगेगा, ये था चित्र। उतना ही इधर लगेगा, इधर लगेगा और नीचे की तरफ उतना ही दाब लगेगा। तो नीचे कहा जा रहा है तरल प्रत्येक स्थान पर समान दाब डालता है। अर्थ इसका यही तो हुआ कि अगर मान लीजिए हम यहाँ पर लगाएंगे दस न्यूटन का मान लीजिए दाब लगाएंगे तो ये समान रूप से कुल प्रसारित हो जाएगा, अर्थात जो यहाँ का तरल था ये सभी स्थानों पर समान दाब डालेगा, अर्थात तरल प्रत्येक स्थान पर समान दाब डालता है। ये है आपका पास्कल का नियम। इतना मैं जान रहा हूँ आपको याद नहीं होगा, आपको सिर्फ इसका कॉन्सेप्ट याद करना है कि मान लीजिए कोई हमारे पास बर्तन है और हम लगाते हैं उस पर दाब, तो जो दाब रहेगा हम जैसे एक जगह पर वो दाब हम लगाएंगे, जैसे मान लीजिए एक जगह पर हम दाब लगाएंगे तो वो एक जगह पर नहीं रहेगा, वो हर जगह पर दाब प्रसारित हो जाएगा। यही है ब्लेज पास्कल का नियम। और आपको सिर्फ जो मैंने भी कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट बताया कि एक जगह पर नहीं, जब जल शांत रहेगा तो एक जगह पर इसका दाब नहीं रहेगा, हर जगह पर वो प्रसारित हो जाएगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको नहीं याद करना है, केवल आप इतना याद कर लीजिए, कॉन्सेप्ट आप याद रखिए, इतना याद कीजिए, तरल प्रत्येक स्थान पर समान दाब डालता है। ठीक, I hope आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा था। और ये भी आप समझ गए होंगे कि किसी बर्तन पर अगर साम्यावस्था है तो हम चाहे बीच पर लगाएं किसी के एक न्यूटन का बल या दस न्यूटन का बल, चाहे हम इस किनारे पर लगाएं, चाहे इस किनारे पर लगाएं, चाहे इस किनारे पर लगाएं, चाहे इस किनारे पर लगाएं, और चाहे यहाँ पर लगाएं, चाहे जहाँ पर उसके हम बल लगाएं, लेकिन वो बल एक पॉइंट पर ना रहकर बारी बारी सभी को ऐसे प्रसारित हो जाएगा। ठीक, इसी का यूज करते हैं क्रेन में और जेसीबी में। आप देखते होंगे जेसीबी में ऐसे एक कुछ रहता है फार मॉडल, और इसमें दांत वाँत निकला रहता है और दो यहाँ पर गियर रहते हैं, और वो बंदा जो है जो चलाता है ऐसे पकड़कर ऐसे ऐसे इसी को अपनी तरफ खींचता है और छोड़ता है और ये काम करने लगता है। तो इसमें हाइड्रोलिक का यूज होता है। सेम यहाँ पर पास्कल का नियम लगता है। और पास्कल की जो है ब्रेक भी आती है, सॉरी हाइड्रोलिक ब्रेक आती है, हाइड्रोलिक क्रेन आती है, हाइड्रोलिक जेसीबी आती है, हर चीज़ें आती हैं हाइड्रोलिक की। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि पास्कल का नियम क्या है। अगर समझ गए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूंगा आपको ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।